हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ऋग्वैदिक काल के सामाजिक दशा और धार्मिक दशा के बारे में हमने चर्चा कर दिया था। आज हम चर्चा करेंगे राजनीतिक दशा पे। ऋग्वैदिक काल में राजनीतिक स्थिति पितृसत्तात्मकता से शुरू होता है और घुमक्कड़ी जीवन होने के नाते उनके अलग-अलग स्वरूप देखने को मिलते हैं। यहाँ पे जो राजनीतिक दशा था, राजतंत्रीय व्यवस्था था, त्रीय व्यवस्था था। राजा राज करता था। लेकिन यहाँ के वर्तमान में जो आगे चल करके मौर्य वंश या किसी अन्य वंश की तरह जो राजा थे, उस तरह के राज नहीं करते थे। यहाँ के राजा को राजन कहा जाता था, राजन। और राजन केवल जनता पे शासन करते थे, क्षेत्र पे नहीं। ऐसा क्यों करते थे साथियों? ऋग्वैदिक काल में कबीलाई प्रवृत्ति होती थी। जैसे कई बार देखा होगा कि बंजारा लोग आते थे और पूरे परिवार के साथ में व्यापार करते हुए, डेरा डालते हुए आगे निकल जाते थे। उनका अपना कोई क्षेत्र नहीं होता था। इसी तरह के ऋग्वैदिक काल में लोग हुआ करते थे। एक कबीला दूसरा कबीला साथ में चलता था। तो शासन और राजा का जो मुख्य कार्य होता था वो युद्ध में नेतृत्व करना होता था, अपने कबीले की रक्षा करना होता था, जनता के कार्यों का निर्वहन करने के लिए उनके साथ होते थे, उनसे युद्ध में बचाते थे और युद्ध में नेतृत्व करते थे। और क्षेत्र नहीं होता था, आज यहाँ डेरा है कल यहाँ होगा, नहीं पता होता था, इसलिए क्षेत्र पे शासन नहीं करते थे। अभी जब उत्तर वैदिक काल आएगा तब वो क्षेत्र पे शासन करना शुरू कर देंगे, लेकिन अभी ऋग्वैदिक काल में क्षेत्र पे शासन नहीं करते थे। कबीले के मुखिया होते थे, जो राजन होते थे ये कबीले के मुखिया होते थे, कबीले के मुखिया होते थे। और जन शब्द का अब यहाँ पे दो बातें होंगी, एक जन और दूसरा होगा जनपद। अभी आपको जन देखने को मिलेगा क्योंकि ऋग्वेद के दसवें मंडल में जन का तो उल्लेख है लेकिन जनपद का नहीं है। तो जनपद कब आएगा? उत्तर वैदिक काल से आएगा। यह प्रश्न सब पूछ सकता है कि जनपद का नाम दे देगा, स्टेटमेंट में दे देगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, और दे देगा कि जनपद का राजा ऋग्वैदिक काल में जनपद का मुखिया राजन होता था। ये गलत हो जाएगा, जन का मुखिया राजन होता था, जनपद का नहीं, क्योंकि जनपद का उल्लेख नहीं हुआ है। राजा क्या करता था? तो युद्ध में नेतृत्व करता था, उनकी रक्षा करता था, अपने सहयोगियों का, अपने कबीलों की रक्षा करने का दायित्व जन के हाथ में होता था, यानी राजन के हाथ में होता था। तो इनकी प्रशासनिक इकाई क्या थी? तो केंद्र, केंद्रीकरण से लेकर के नीचे की ओर हायरार्की में आते चले गए। तो सबसे नीचे था कुल और इसका मुखिया कहलाता था कुलप। फिर इसके ऊपर था ग्राम और इसके मुखिया कहलाते थे ग्रामीण या ग्रामीणी। इसके ऊपर होता था बिस, जिसे आज हम लोग जिला कहते हैं, तो इसका मुखिया होता था बिस्पति। और इसके ऊपर होता था जन। सबसे ऊपर की इकाई जन होती थी और इसके मुखिया को राजन कहा जाता था। तो साथियों, राजन, उसके नीचे होते थे बिस्पति, उनके नीचे ग्रामणी और उसके नीचे कुल होता था, कुलप। और ये अधिकारी हो गए और ये पद हो गए, कुल, ग्राम, बिस, जन। तो साथियों, यही हायरार्की हुआ करता था और राजनैतिक दशा में इससे ज़्यादा ऋग्वैदिक काल में कुछ नहीं मिलता है। अर्थव्यवस्था, तो इसमें पशुपालन होता था। ऋग्वैदिक काल में जो आर्थिक गतिविधियां होती थीं, इसमें पशुपालन सबसे मुख्य था। इनका इनका प्राथमिक पेशा यह था।
और इसमें भी सबसे ज़्यादा गाय को पालते थे। जिसके पास जितना ज़्यादा गाय होता था वो उतना ही बलशाली माना जाता था, इसलिए गाय की चोरी बहुत होती थी। सबसे पहला काम इनका पशुपालन क्यों होता था? मान लीजिए आज ये यहाँ पे अपना डेरा डाले हैं, एक वर्षावास यहाँ रुके, तो यहीं के भूमि पे इन्होंने कुछ अनाज बो दिया, चाहे गेहूं है जो भी बो दिया, और यहाँ पे अपने पशुओं को चरा वरा करके यहीं पे रखे, और जैसे वर्षावास खत्म हुआ पूरा अनाज काटे, अनाज को अपने पशुओं पे लादे और यहाँ से चल दिए, यहाँ पे आ गए, फिर यहीं पे काम करेंगे। लेकिन ये जो पशु है ये इनके साथ है, यहाँ भी पशु वही था, यहाँ ही पशु है, यहाँ कृषि दूसरा है, यहाँ कृषि दूसरा है। यानी सबसे प्राथमिक कार्य इनका पशुपालन का होता था, यही इनका मुख्य पेशा था। कृषि इनका द्वितीय पेशा था और यही उत्तर वैदिक काल में उल्टा हो जाएगा, कृषि प्राथमिक हो जाएगा और पशुपालन द्वितीय हो जाएगा। लेन देन की एक प्रणाली जो थी वस्तु विनिमय प्रणाली, वो यहाँ पे प्रचलित थी। वस्तु विनिमय प्रणाली, इसका मतलब ये होता था कि मान लीजिए एक्स के पास में चना है और वाई के पास में गाय है, तो ये गाय इनको दे देते थे और चना ले लेते थे। अब मान लीजिए गाय ज़्यादा कीमती है तो चना बहुत ज़्यादा लेते थे, तब ये गाय देते थे। या इनके पास में चना है, इनके पास गेहूं है, इनसे कहे कि तुम गेहूं ले लो, हमको चना दे दो, तो इसे ही वस्तु विनिमय प्रणाली कहा जाता था। इसमें एक लोग काम करते थे बेकनाट। बेकनाट के पास में सारी व्यवस्था होता था। तुमको गेहूं चाहिए आओ, गाय चाहिए आओ, और कुछ चाहिए आओ, लेकिन ये सूद लेते थे, इसीलिए इन्हें सूदखोर भी कहा जाता था। ऋग्वैदिक काल में सूदखोर के लिए बेकनाट शब्द का इस्तेमाल किया गया है। क्या कहा गया है? बेकनाट। किसके लिए? सूदखोर के लिए। क्या करते थे? सूद लेते थे। क्यों लेते थे? इनके पास सभी व्यवस्थाएं शामिल रहती थीं। ऐसा इसलिए था क्योंकि ये गोमत होते थे।
गोमत का मतलब होता है धनवान। गोमत का मतलब धनवान होता है। साथियों, ऋग्वैदिक काल की एक विशेषता है, उसमें ज़्यादातर चीज़ें के आगे गौ जरूर लगा है। गौधूली, गौ बेसड़ा, गौमत, गविष्टि, तो ये सारी चीज़ें जो हैं गाय के संकेतक के रूप में हैं। मतलब ऋग्वैदिक काल में सबसे ज़्यादा केंद्र में कोई पशु है तो कौन है? वो गाय है। इसीलिए इसे ना मारने योग्य कहा गया है, ना मारने योग्य कहा गया है। अब क्या वस्तु विनिमय के साथ साथ में ऐसी कोई प्रणाली थी जो सांकेतिक रूप में इस्तेमाल होता था? क्या कोई सिक्का था? तो सिक्का नहीं था, सिक्का ये नहीं जानते थे। तो एक अपवाद भी मिला है, उसका नाम है निष्क। ऋग्वैदिक काल में निष्क को दो तरह से प्रयोग किया गया है। एक जगह तो कहा गया है ये मानक सिक्का था, और दूसरी जगह कहा गया है ये गले का हार था। गले का हार ये निष्क सोने का था, जो भी था। यानी अगर सिक्का था तो ये अपवाद था, ये गोमतों के लिए रहा होगा। मतलब गोमतों का मतलब धनवानों के लिए रहा होगा। यानी सामान्य व्यक्ति इसका इस्तेमाल नहीं करता रहा होगा। अगर गले का हार ही रहा होगा तब भी गोमत के लिए रहा होगा, क्योंकि गले का हार सोने का रहा और सोने ज़्यादातर गोमतों के पास रहा, धनवानों के पास था। यानी कि फिर ये इनका मानक क्या होता था? तो साथियों, ऋग्वैदिक काल में किसी भी वस्तु का मानक गाय से आकित किया जाता था। यानी मानक क्या होता था? गाय होता था। गाय ही मूल्य का मानक होता था कि किसके पास कितना धन है, वो डिसाइड करता था कि किसके पास कितनी गाय है। ये सोना चांदी का इस्तेमाल करते थे, सोना चांदी तांबा, लेकिन लोहा का प्रयोग नहीं करते थे। लोहा का प्रयोग आएगा उत्तर वैदिक काल से। इसके मतलब ये सिंधु घाटी सभ्यता में भी नहीं था।
नहीं था। सोना, चांदी, तांबा का प्रयोग करते थे। गाय मापने का काम करते थे, मानक होता था, लेकिन लोहा नहीं था। लोहा आएगा उत्तर वैदिक काल में। अब क्या व्यवसाय भी बटे हुए थे? व्यापारिक कार्य करने की जो चेष्टा था, क्या वो भी वितरित होता था? तो हाँ, होता था। कैसे? सिलाई, डलिया बनाना, जिसे आज प्लास्टिक की मौनी समझा जाता है, जिसमें सामान रखा जाता है, पहले जूट का, अरहर का, सन का, इसका डलिया बनाया जाता था। तो डलिया बनाना, रस्सी बनाना, ये सारे कार्य महिलाएं करती थीं। ये सब काम महिलाएं करती थीं। और महिलाएं जो इस, इसको अपना बनाने के बाद जब वस्तु विनिमय करती थीं तो अपना जीवन चलाती थीं। यानी कि महिलाएं पंगु नहीं थीं, वो अपनी आर्थिक गतिविधि, अपनी आजीविका को चलाने के लिए सक्षम थीं। एक तरफ कहा गया है कि ये पढ़ी लिखी विदुषी भी होती थीं, दूसरी तरफ राजनीति में भाग भी लेती थीं, तीसरी तरफ अर्थव्यवस्था से भी मजबूत थीं। यानी महिलाओं की दशा बहुत बेहतर मानी जाती थी। एक शब्द आया है गोहना। गोहना आज भी बहुत जगह आप सुनते होंगे पहुना आए हैं। पहुना, पहुना कहा जाता है दामाद को। ऐसे गोहना होता था अतिथि के लिए कहा जाता था, और अतिथि ज्यादातर दामाद को या संबंधी को कहा जाता था, जिसे आज हम समधी कहते हैं। तो गोहना से ही पहुना बन गए। और गोमत मैंने अभी आपको बताया कि धनवान व्यक्ति के लिए आता था, धनवान व्यक्ति। एक शब्द आया है गोजात, यानी गाय से उत्पन्न देवता, गाय से उत्पन्न देवता। एक शब्द आया है गवेषणा, इसका मतलब है कि गाय की खोज करने के लिए, गाय की खोज, गाय की खोज करने के लिए गवेषणा शब्द का इस्तेमाल हुआ है। एक शब्द आया है गौधूली, ये शाम के समय को कहा जाता है। आज भी कहा जाता है कि गौधूली के समय में भोजन नहीं करना चाहिए, गौधूली के समय में चौखट पे नहीं बैठना चाहिए। तो ये जितनी भी बातें हम आज आप लोग करते हैं ये ऋग्वैदिक काल में बताया गया है। अब अर्थव्यवस्था में उद्योग धंधा कैसा था, उद्योग इनका कैसा था, तो साथियों ये समझ लीजिए कि ऋग्वेद के दसवें मंडल में चार वर्णों का जो उल्लेख है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये चारों एक ही परिवार में रह सकते हैं, काम अलग-अलग हो सकता है। इन चारों को बताया गया कि आप अध्ययन कीजिए और अध्यापन कीजिए, यानी पढ़िए और पढ़ाइए। इनको कहा गया कि आप संपत्ति की रक्षा कीजिए, संपत्ति की रक्षा कीजिए, यानी देख रेख करना। और इनसे कहा गया कि आप पशु, पशुओं को देखिए और कृषि कीजिए, यानी उद्योग अर्थव्यवस्था का काम इनके हाथ में आया। और इनसे कहा गया कि आप टेंशन न लें, आप इन तीनों की सेवा करें। और चारों लोग एक ही परिवार के हो सकते थे। मैं फिर बताता हूं कि ऋग्वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र था, लेकिन चार के चारों एक साथ रह सकते थे, चारों एक परिवार में हो सकते थे, चारों एक कुल में हो सकते थे। तो ये ध्यान रहे कि चार वर्ण व्यवस्था में ये ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चारों जाति सूचक नहीं है, जाति सूचक नहीं है, ये कर्म सूचक है। तो दसवें मंडल में बताया गया। तो उद्योग को लेकर के फिर आगे हम बात करते हैं। उद्योग कोई आनुवंशिक नहीं था, उद्योग आनुवंशिक नहीं था। मतलब मतलब जो कार्य पिता कर रहा है वही पुत्र करे, जरूरी नहीं था। ब्राह्मण अध्ययन कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं हो कि इसका जो पुत्र होगा वो भी ब्राह्मण ही होगा, नहीं, वो शूद्र भी हो सकता है, वो वैश्य भी हो सकता है, वो क्षत्रिय भी हो सकता है। यानी अनुवांशिक कोई भी उद्योग धंधा नहीं था। एक शब्द आया है तछा, ये बढ़ई के लिए होता था। ये सभी शिल्पियों का मुखिया कहलाता था, शिल्पियों का ये मुखिया होता था। आज भी जब कभी शुभ कार्य होता है तो सबसे पहले बढ़ई को बुलाया जाता है। विवाह होता है तो उनसे कहा जाता है पीढ़ा लाओ। पीढ़िया समझते हैं? नहीं समझते हैं, समझते होंगे गांव वाले, ज़्यादातर हमको लगता है देखने वाले गांव वाले ही होंगे। तो पीढ़ा होता है तो तेल पूजन के समय मंगाया जाता है, वो भी बढ़ई लाता है। तो ऐसे कई शुभ कार्यों में इन लोगों को बुलाया जाता था। तो शिल्पियों के मुखिया को तछा कहा जाता था। तछा यानी बढ़ई, तछा बढ़ई को तछा कहा जाता था और ये शिल्पियों के मुखिया होते थे। कर्मा, एक उद्योग था कर्मा, मतलब ये धातु का कार्य करते थे, धातु का, जैसे कुदाल बनाना, कुल्हाड़ी बनाना, ऐसे धातु का कार्य करते थे, वो कर्मा कहलाते थे। एक थे स्वर्णकार, ये सोने से संबंधित धातु का कार्य करते थे, सोने से संबंधित सोना चांदी, इसके जो है आभूषण बनाते थे। तो स्वर्णकार तो आप लोग समझते होंगे। एक शब्द था चर्मकार, जो चमड़ा से संबंधित कार्यों को करते थे, चर्मकार, ये चमड़ा से संबंधित कार्य करते थे, जैसे चमड़े का जूता बनाना, बेल्ट बनाना। अब पता नहीं उस समय बेल्ट लोग पहनते थे कि नहीं, लेकिन जूता तो पहनते थे। तो चमड़े का जितना भी चमड़ा से संबंधित कार्य होता था, ये उद्योग और चर्मकार जो उद्योग का प्रमुख होता था उसे चर्मकार कहते थे, यानी चमड़ा उद्योग का कार्य करने वाला व्यक्ति चर्मकार कहलाता था। इसे वर्तमान में शूद्र से जोड़ करके लोग देखते हैं, यह गलत है। अब आज भी शूद्र ये काम नहीं करते, हर कोई करता है, ऐसे तब भी हर कोई करता था। तो ये चर्मकार शब्द चमड़ा उद्योग का सूचक है, न कि किसी अन्य शब्द से संबंधित है।
दूसरा एक शब्द आया है वाय, वाय तो ये होते थे जुलाहा। जुलाहा से संबंधित जो है शब्द वाय का इस्तेमाल हुआ है। और दूसरा हुआ है कुलाल। आज भी आप लोग देखते होंगे कि अब मिट्टी के बर्तन तो बहुत कम इस्तेमाल होते हैं, लेकिन कुम्हार शब्द का इस्तेमाल होता है। कई लोग अपने नाम के आगे सरनेम भी कुम्हार लगाते हैं, शर्मा लगाते हैं, विश्वकर्मा लगाते हैं, अलग-अलग टाइटल लेते हैं। लेकिन ऋग्वैदिक काल में जो कुलाल शब्द आया है वो मिट्टी के बर्तन बनाने के लिए जिसका इस्तेमाल किया जाता था उनके लिए प्रयोग हुआ है। किसके लिए? कुम्हार के लिए। कुम्हार कौन थे? ये मिट्टी के बर्तन बनाते थे, इनके लिए कुलाल शब्द आया है। तो साथियों, ऋग्वैदिक काल में हमने देखा सबसे पहले इसका मैंने समय काल देखा, उसके बाद में मैंने ऋग्वैदिक काल के धार्मिक जीवन को देखा, फिर मैंने सामाजिक जीवन को देखा, फिर मैंने राजनैतिक जीवन को देखा और आर्थिक जीवन को देखा। साथियों, किसी भी वंश का इतिहास में किसी को भी जानना है तो उसको चार भागों में विभाजित किया जाता है और कई कई जगह पांच भागों में। उसमें पांचवा है सांस्कृतिक जीवन। तो आपके विचार में आता होगा कि ऋग्वेद में फिर सांस्कृतिक जीवन कहाँ गया? तो जब हम धार्मिक जीवन बताए उसी में अभी सामाजिक में ये दोनों मिला के भी सांस्कृतिक जीवन है। महिला दशा कैसी थी, विवाह प्रथा कैसा था, लेकिन आने वाले समय में ये एक अलग चैप्टर के आधार पे बनेगा जिसमें वास्तुकला, शिल्पकला, ये सब भी देखेंगे। लेकिन अभी जो इम्पोर्टेंट था, जो इस चैप्टर के लिए अनिवार्य था, वो ये था कि समय काल क्या है, धार्मिक जीवन क्या है, सामाजिक जीवन क्या है, राजनीतिक जीवन क्या है, आर्थिक जीवन क्या है। अगर चारों चीज़ों से लोग संपन्न हैं तो उस वंश को संपन्न माना जाता है। अतः मैं यहीं पे अपने क्लास को समाप्त करता हूं और आप लोगों से निवेदन करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और जो जिस लोगों ने सब्सक्राइब ना किया हो वो लोग हमारे चैनल को Pratima GS Academy को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।